इस वीडियो में हम बात कहने वाले CMA Students regarding most important update, जो हर CMA Students के लिए most important है, now first of all update बताओ, उससे पहले आप सब चोटा सा request करूंगा, अगर आप सभी YouTube चैनल अपने हो तो प्लीज चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और जो साइड में, बेल अकन वाला बटन से प्रेश कर देना, ताक दे 1900 student वहां से benefit ले रहे I want कि आप लोग भी जाईए जोईन होई और benefit लीजी चलिए update पहाते है ICAI का most important update है यहाँ पर आप बहुत सारे student कहे रहे थे sir mail address किस तरीके से change करूँ में यह comment आउट आ रहा था हर students के mind में because mail ID नहीं change हो पारी उनकी अब ICAI ने correction window तो on कर दिया है फिर भी एक डाउट आ रहा है student के mind में sir जब mail address है उसको कहां से change करूँ because OTP आने के लिए तो mail address पर OTP आएगा so what I do यह comment आ रहा है तो इसका एक solution मुझे लग रहा है भी तक जहां तक मुझे लग रहा है इसका एक ही solution है आप उसको apply करो सायद में भी आपका mail address चेंज हो जाए so dear students जैसे कि आप इस तरीकी के यहाँ पर आते है ICAI में का जो correction window regarding ICAI ने 16th तारीक को release किया था और 21 तारीक last date आपका correction window उसके बाद close हो जाएगा अब यहाँ पर आप जो भी चेंज करना चाहते है क्लिक है रवले section पर जाका आप चेंज कर सकते हैं कुछ students का माइंड में एक doubt आ रहा है sir जब मैं उस पर क्लिक कर रहा हूं और correction window चेंज के correction window पर जा रहा हूं जो mail address चेंज कर निकला है फिस कुछ भी तो आप पहले OTP पर आएगा जो mail पर आएगा तो उसके लिए क्या करूँ मैं मेरा तो mail address ही wrong है तो आप सभी को मैं suggest करूँगा है यहां पर mail address दिया गया है exam.helpdesk.icmi.in यहां पर हाला कि ICM ने clearly mention किया है कि जो भी आप के queries हो directly यहां से correction window से आप solve करना दे सकते no change correction will be accepted through email and phone calls तो ओके आप लोगे mention की जहां पर sir here are means कि आपने जो correction window on किया है वहां पर mention किया है कि कुछ भी changes नहीं होगा mail address के अगर आप ICMI को mail करते हैं फिर call करते तो बट वहां पर बताए कि sir मेरा mail address ही wrong हो हो चुका है तो अब मैं क्या करूँ because mail address wrong है तो टीप आ नहीं रहा है तो इस तरह के मेंसेज करना अधर्वाइस अन सेकेंड अफॉल आप अपना registration number mention करना roll number message करना अपना प्रेशली जो भी होगा आपका sorry date of birth यह सब कुछ mention करना mobile number register mobile number mention करना why because आपको वो लोग तभी पता करेंगे आप कौनसे student हो आपका mail address में possible हो तो changes कर दे hopefully आपको समझा है इनके सब के माइन में फिर भी कोई doubt आए comment section में comment करना या फिर आप परस्टनली बात करने के लिए इंस्टाग्राम पर आ सकते हो लिंक जो होगा description में दे दे रहा हूं thank you students